हेलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जो बच्चे सरकारी नौकरी तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर जो पोस्ट निकाली गई हैं उसके लिए टेंथ पास वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ पास वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेजुएट पास वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। और वैकेंसी भी बम्पर निकाली गई है और सैलरी बहुत शानदार रखी गई है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जी हाँ दोस्तों, नवोदय विद्यालय की तरफ से MTS, mess helper, lab attendant, electrician, junior secretariat, catering supervisor, computer operator, stenographer, legal assistant, assistant section officer और फीमेल स्टाफ नर्स के एक हज़ार तीन सौ सत्तर पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में आपको इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, एप्लीकेशन फीस क्या रहेगी और इस भर्ती के लिए कौन कौन अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, फॉर्म अप्लाई करने की Last Date क्या रहेगी, सैलरी कितनी मिलेगी। आज की इस वीडियो में आपको इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली भर्ती का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको इस भर्ती के बारे में जानकारी देते हैं। नवोदय विद्यालय की तरफ से female staff nurse, assistant section officer ASO, audit assistant, junior translate officer, legal assistant, stenographer, computer operator, catering supervisor, junior secretariat assistant headquarters RO, junior secretariat assistant JNV cadre, electrician cum plumber, lab attendant, mess helper और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस की पोस्ट निकाल दी गई है। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। फीमेल स्टाफ नर्स के लिए क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री इन नर्सिंग और एज लिमिट है 18 वर्ष से लेकर 35 वर्ष के बीच। इसके अंदर फीमेल स्टाफ नर्स की 121 पोस्ट निकाली गई हैं। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की पांच पोस्ट निकाली गई हैं, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है bachelor degree in any stream, age limit है तेईस साल से लेकर तैंतीस साल के बीच। ऑडिट असिस्टेंट की बारह पोस्ट निकाली गई हैं, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री इन कॉमर्स, यानी कि अगर आपने बीकॉम कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट है 18 वर्ष से लेकर 30 वर्ष के बीच। जूनियर ट्रांसलेट ऑफिसर की चार पोस्ट निकाली गई हैं, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है master degree in Hindi with English as a compulsory subject in degree. Age limit रहेगी, मैक्सिमम एज लिमिट रहेगी बत्तीस साल। लीगल असिस्टेंट के लिए एक पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री इन लॉ और तीन साल का experience of handling legal case. Age limit है तेईस साल से लेकर पैंतीस साल के बीच। स्टेनोग्राफर की 23 पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है ten plus two exam in any recognised board और डिस्क्रिप्शन 10 मीटर एट अस्सी वर्ड पर मिनट और transcription 50 metres English, 65 metres in Hindi. Age limit अठारह वर्ष से लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए दो पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है BE, B Tech, BSc, BCA in computer science या IT कर रखी है अगर आपने तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट अठारह वर्ष से लेकर तीस वर्ष के बीच। कैटरिंग सुपरवाइजर की 78 पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है bachelor degree in hotel management या अगर आपके पास सर्टिफिकेट है in category with ten years service in defence service तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट रहेगी, मैक्सिमम एज लिमिट रहेगी पैंतीस साल। इसके अंदर junior secretariat assistant headquarters RO की इक्कीस पोस्ट निकाली गई है और junior secretariat assistant JNV cadre की तीन सौ साठ पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है ten plus two in any recognised board और typing speed thirty word per minute in English और twenty five word per minute in Hindi.
एज लिमिट अठारह वर्ष लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच। इसके अंदर इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर की एक सौ अट्ठाईस पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है टेंथ पास और आईटीआई सर्टिफिकेट इन इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन या प्लम्बिंग और दो साल का एक्सपीरियंस और एज लिमिट अठारह वर्ष लेकर चालीस वर्ष के बीच। लैब अटेंडेंट की इसके अंदर एक सौ इकसठ पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है टेंथ पास और डिप्लोमा इन लेबोरेटरी टेक्निक या ten plus two pass with science stream और एज लिमिट अठारह वर्ष लेकर तीस वर्ष के बीच। मैथ्स हेल्पर की चार सौ बयालीस पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है tenth pass in any recognised board और पाँच साल का एक्सपीरियंस और एज लिमिट अठारह वर्ष लेकर तीस वर्ष के बीच। और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस की इसके अंदर उन्नीस पोस्ट निकाली गई है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन है टेंथ पास और एज लिमिट है अठारह वर्ष लेकर तीस वर्ष के बीच। सभी पोस्ट के अंदर ओबीसी को तीन साल और एस सी को पाँच साल की एक्स्ट्रा छूट दी गई है। बात करते हैं Apply डेट की। आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस से लेकर तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर विजिट करके Apply कर सकते हो। बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की। फीमेल स्टाफ नर्स के लिए एप्लीकेशन फीस पंद्रह सौ रुपये रखी गई है और ऑल अदर पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फीस एक हज़ार रुपये रखी गई है और S C S T handicap के लिए एप्लीकेशन फीस मात्र पाँच सौ रुपये रखी गई है। बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। आपका selection written exam, skill test, document verification, medical test के आधार पर होगा। बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर फीमेल स्टाफ नर्स के लिए जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उस प्रकार रहेगा। रीजनिंग एबिलिटी के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे पंद्रह मार्क्स के, general awareness and current affairs के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे पंद्रह मार्क्स के और language competency test general English and general Hindi के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के और सब्जेक्ट नॉलेज के सेवेंटी क्वेश्चन आएंगे सेवेंटी मार्क्स के, टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे वन ट्वेंटी मार्क्स के। इसके लिए आपको ढाई घंटे का टाइम मिलेगा। और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के लिए जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उस प्रकार रहेगा। रीजनिंग एबिलिटी के फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे फिफ्टीन मार्क्स के, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे फिफ्टीन मार्क्स के, language test general English and general Hindi के फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे, टोटल थर्टी क्वेश्चन आएंगे थर्टी मार्क्स के। और बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के टेन क्वेश्चन आएंगे टेन मार्क्स के और office manual and procedure, CCC conduct rule, CCS CCA rules, CCS leave rules के फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे फिफ्टी मार्क्स के, टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे वन ट्वेंटी मार्क्स के, टाइम ढाई घंटे का मिलेगा। बात करते हैं ऑडिट असिस्टेंट की पोस्ट के लिए एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर रीजनिंग के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के, मैथमेटिक्स के थर्टी क्वेश्चन आएंगे थर्टी मार्क्स के, language test general English and general Hindi के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के और बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के और subject knowledge, accountancy, annual account, taxation, budget audit के फोर्टी क्वेश्चन आएंगे फोर्टी मार्क्स के, टोटल वन थर्टी क्वेश्चन आएंगे वन थर्टी मार्क्स के, टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं जूनियर ट्रांसलेट ऑफिसर की। इसका जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उस प्रकार रहेगा। इसके अंदर ट्रांसलेशन इंग्लिश टू हिंदी के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी फाइव मार्क्स के, ट्रांसलेशन हिंदी टू इंग्लिश के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी फाइव मार्क्स के और रीजनिंग और मेंटल एंड रीजनिंग के टेन क्वेश्चन आएंगे टेन मार्क्स के और general awareness and current affairs के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के और सब्जेक्ट नॉलेज हिंदी और इंग्लिश के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे हंड्रेड मार्क्स के, टाइम आपको दो घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं लीगल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए। लीगल असिस्टेंट की पोस्ट का जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उस प्रकार रहेगा। इसके अंदर रीजनिंग के फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे फिफ्टीन मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे फिफ्टीन मार्क्स के, लैंग्वेज टेस्ट हिंदी और इंग्लिश के थर्टी क्वेश्चन आएंगे थर्टी मार्क्स के और मैथमेटिक्स के ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के, और constitution of India, functioning of high court, supreme court, central administrative tribunals, civil procedure code और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के 70 क्वेश्चन आएंगे 70 मार्क्स के। टोटल 150 क्वेश्चन आएंगे 150 मार्क्स के। टाइम आपको तीन घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं स्टेनोग्राफर की। इसकी जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उस प्रकार रहेगा। इसके अंदर लैंग्वेज टेस्ट जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश के 40 क्वेश्चन आएंगे 40 मार्क्स के। General awareness and current affairs के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के। बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे 100 मार्क्स के। टाइम आपको दो घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर आपके रीजनिंग के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, मैथमेटिक्स के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, language test general English and general Hindi के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के और knowledge of computer operation and MS office के 60 क्वेश्चन आएंगे 60 मार्क्स के। टोटल 130 क्वेश्चन आएंगे 130 मार्क्स के। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं कैटरिंग सुपरवाइजर एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर आपके रीजनिंग के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के और language competency test general English and general Hindi के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर ऑपरेशन के 10 क्वेश्चन आएंगे 10 मार्क्स के और डोमेन प्रोफेशन नॉलेज के 60 क्वेश्चन आएंगे 60 मार्क्स के। टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे 120 मार्क्स के। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं junior secretariat assistant H Q R O cadre की, इसके एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर मेंटल एंड रीजनिंग एबिलिटी के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, general awareness and current affairs के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के और language competency test general English and general Hindi के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के और बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के। टोटल 130 क्वेश्चन आएंगे 130 मार्क्स के। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। Junior secretariat assistant H Q R O cadre और junior secretariat assistant J N V cadre का एग्जाम पैटर्न सेम रहेगा। अब बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन एग्जाम पैटर्न के बारे में। इसके अंदर जो एग्जाम पैटर्न रहेगा उस प्रकार रहेगा। इसके अंदर रीजनिंग एबिलिटी के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, language competency test general English and general Hindi के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के और सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज के 60 क्वेश्चन आएंगे 60 मार्क्स के। टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे 120 मार्क्स के। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं लैब अटेंडेंट एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर रीजनिंग एबिलिटी के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स, जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, language competency test general English and general Hindi के 30 क्वेश्चन आएंगे 30 मार्क्स के और सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज के 60 क्वेश्चन आएंगे 60 मार्क्स के। टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे 120 मार्क्स के। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं मेस हेल्पर एग्जाम पैटर्न की। इसके अंदर आपके रीजनिंग एबिलिटी के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन आएंगे 15 मार्क्स के, language competency test general English and general Hindi के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, specific knowledge food nutrition hygiene recipes of Indian food and sweets के 70 क्वेश्चन आएंगे 70 मार्क्स के। टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे 120 मार्क्स के। टाइम आपको ढाई घंटे का मिलेगा। अब बात करते हैं एमटीएस पोस्ट के एग्जाम पैटर्न के बारे में। इसके अंदर आपके language test general English and general Hindi के 40 क्वेश्चन आएंगे 40 मार्क्स के और general awareness and current affairs के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के और basic knowledge of computer operation के 40 क्वेश्चन आएंगे 40 मार्क्स के। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे 100 मार्क्स के। टाइम आपको दो घंटे का मिलेगा। बात करते हैं सैलरी की। जो आपकी सैलरी रहेगी वो सभी पोस्ट के लिए सैलरी अलग अलग रखी गई है। फीमेल स्टाफ नर्स की सैलरी चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये के बीच रहेगी। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये के बीच रहेगी। ऑडिट असिस्टेंट की सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये के बीच रहेगी। जूनियर ट्रांसलेट ऑफिसर की सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये के बीच रहेगी। लीगल असिस्टेंट की पोस्ट की सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये के बीच होगी। स्टेनोग्राफर की सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये के बीच रहेगी। कंप्यूटर ऑपरेटर की सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये के बीच रहेगी। Junior secretariat assistant H Q R O cadre की सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये के बीच रहेगी। और junior secretariat assistant J N V cadre की सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये के बीच रहेगी। और इलेक्ट्रिशियन की सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये के बीच रहेगी। और लैब अटेंडेंट की सैलरी अठारह हज़ार रुपये से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये के बीच रहेगी। और मेस हेल्पर की सैलरी अठारह हज़ार रुपये से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये के बीच रहेगी। और मल्टीटास्किंग स्टाफ की सैलरी अठारह हज़ार रुपये से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये के बीच रहेगी। ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, परमानेंट जॉब है, मेल और फीमेल दोनों इसके लिए Apply कर सकते हैं। आप इंडिया किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इसके लिए Apply कर सकते हो। इसमें फॉर्म Apply करने का लिंक और नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, वहाँ से फॉर्म Apply कर सकते हैं और नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको इस भर्ती के बारे में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और ऐसी आने वाली भर्ती की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई भर्ती की अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।